मंत्र पढ़ना, मंत्र सीखना और मंत्र को आत्मसाथ करना ये तीनों अलग Uलग चीज है पढ़ कोई भी सकता और अत्मसाथ सिर्फ बिरले ही कर पाते हैं मंत्र कोई शब्द नहीं, एसास है इस्चोय के साथ जुड़ने कर, उनको समझने कर तो जो अंतर मन में उतर जाए वो मंत्र है Basically हमारे संस्थान में हम मंत्रों से संबन दित मंत्र हीलिंग, ब्यूटी मंत्र, रिलेशन्शिप मंत्र, मंत्र फॉर गुड हैल्थ, माइक्रो मंत्र हीलिंग इस तरीके के कोर्स करवाते हैं तो हमारे यहां पर भविश्य एस्ट्रो रिचर्ट सेंटर में मंत्रों से संबन दित, सभी प्रकार के कोर्स ऑनलाइन भी करवाय जाते हैं जिनका सर्टिफिकेट दिया जाता है तो मंत्रों की साधना करना और उनके कोर्स को करना एक अदूतिय चीज है जो हर कोई तो नहीं कर सकता है लेकिन यदि आप इच्छा रखते हैं आध्यात्मे के चेतर में आने की मंत्रों के साथ जुड़ने की क्योंकि मंत्र जीवन में आपको वो सब कुछ परदान कर सकते हैं जो आप इच्छा रखते हैं उच्छित भाव से सात्विक भाव से आप मंत्र सीख सकते हैं एक देवाक है हमेशा के लिए कि आप जीवन में जो भी सीखेंगे वो एक ना एक दिन जरूर काम आएगा और ये तो फिर सीधे साक्षा इश्वर से जुड़ने के मंत्र हैं आप किसी मंदिर में जाते हैं वहावी मंत्र बोलते हैं आप वहाँ शिव मंदिर में जाएं नुमान मंदिर में जाएं दुर्गा मंदिर में जाएं किसी भी मंदिर में जाएं वहां पर मंत्रों का उच्चारून करते हैं क्योंकि मंत्र हमें इश्वर से जोड़ते हैं तो आईए आप हमारे संस्थान से जुड़िए मंत्रों से संबंधित विद्याओं को सीखिए वो दो मंत्र का कोर्स भी हो सकता है वो साथ मंत्र का कोर्स भी है वो 21 मंत्र का कोर्स भी है जो भी आप करना चाहें जिसके लिए आपका शरीर आपका दिमाग आपको इस बात की इजाज़त दे इस चीज़ को करने की तो जरूर जुड़िए हम चैस संपर्क करिए हम आपको निश्चत रूप से जीवन भर इस चेत्र में सहयोग कर सकते हैं